स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए एक अप्रेंटिसशिप आई है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से, जिसके की फॉर्म जो है एक्सेल सीट पे भरे जाने हैं उन्हें मेल करना है। तो आप ऑनलाइन मोड ही इसे कह सकते हैं, बहुत ही आसान सा तरीका है अप्लाई करने का। एंड आप सभी ने वीडियो पे काफ़ी कमेंट किया, जो अपडेट दिया था हमने कि आपको फॉर्म भरने का वीडियो चाहिए। तो यहाँ पे लास्ट डेट जो है फॉर्म भरने की वो है 10 जनवरी 2023। आज हम लोग देखेंगे बहुत ही सिंपल से स्टेप्स में कैसे आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इस फॉर्म को हमने डाउनलोड कर लिया, नोटिफिकेशन भी हम डाउनलोड कर चुके हैं। एक बार जस्ट थोरोली नोटिफिकेशन को चेक करेंगे जिससे आप क्लियर हो पाएँ कौन कौन कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। एंड अगर आप एच एल वार्ड एम्प्लॉय के सन या डॉटर कुछ हैं तो आपको ये प्रोफार्मा भी साथ में भरना पड़ेगा, जिसको आप ज़रूर एक बार डाउनलोड करके आप चेकआउट कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए फॉर्म का प्रोफार्मा और नोटिफिकेशन हमने डाउनलोड कर लिया। सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन थोड़ा सा यहाँ पे दिखा देते हैं हम, नोटिफिकेशन आप लोग देख लीजिए। अदरवाइज़ कई बार क्या होगा, आप फॉर्म भरना चाहेंगे, फॉर्म भर भी देंगे और पता लगा आप उसमें एलिजिबल नहीं है, पूरा वीडियो आप देख लेंगे, लास्ट में ये चीज़ पता चले तो अच्छी बात नहीं है। यहाँ पे 26 दिसंबर 2022 को ये जारी किया गया नोटिफिकेशन है। एंड इसमें आप देख सकते हैं कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो सबसे पहले वही कैंडिडेट फॉर्म भर पाएंगे जो 2020, 21 या 22 में पास आउट हुए हों। ठीक है, अगर आप इससे पहले पास आउट हैं तो आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं। एंड यहाँ पे आईटीआई सिर्फ एनसीवीटी लिखा हुआ है कि एनसीवीटी कैंडिडेट जो है वही फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। बाकी एक बार हम नीचे भी देखेंगे क्या एससीवीटी अलाउड है या नहीं, तो एससीवीटी कहीं पे भी नहीं लिखा है। तो सिर्फ और सिर्फ एनसीवीटी कैंडिडेट जो हैं वही यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल रहेंगे। ठीक है, कौन कौन से ट्रेड के कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं तो electronic mechanic, electrician, fitter, turner, machinist, instrument mechanic, RAC, draftsman mechanic, COPA, machinist grinder, mechanic motor vehicle, electroplater, welder gas and electric है, painter general and stenographer and secretarial assistant English. ठीक, इतने कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म भर पाएंगे, जिसमें से इन सभी ट्रेड्स में आपका टेंथ साइंस साइड के साथ होना चाहिए, विज्ञान और गणित विषय के साथ। बाकी ट्रेड्स में अगर आपने आर्ट साइड से भी साइंस साइड किया हो तब भी आप, सॉरी आर्ट साइड से टेंथ पास आउट किया हो तब भी आप फिलअप कर सकते हैं फॉर्म। तो अब आप मोबाइल फ़ोन से फॉर्म कैसे भरेंगे, एंड एक इन्फॉर्मेशन जो उसमें दी गई थी, जो ये फॉर्म है यहाँ अभी इसका नाम चाहे जो हो, आपको इसका नाम वो रखना है जो आपकी apprenticeship India dot G O V dot in का प्रोफाइल का रजिस्ट्रेशन नंबर होगा। ठीक है, वो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको कहाँ दिखता है हम आपको दिखा दें यहाँ पे। तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर है आपका ये, जो आप लॉगिन करेंगे apprenticeship India dot G O V dot in पे, तो ये आपका प्रोफाइल का रजिस्ट्रेशन नंबर रहता है। इसे आपको क्या करना है, कॉपी कर लेना है। ठीक है, जिससे कि इसी को हम वहाँ फाइल में उसमें भरना भी पड़ेगा फॉर्म में, और आपका फाइल नेम भी यही रहेगा, फाइल का नाम एक्सेल सीट का। साथ ही साथ जब मेल करेंगे तो मेल में जो सब्जेक्ट वाला ऑप्शन होगा उसमें भी आपको इसे ही लिखना पड़ेगा। तो चलिए फॉर्म को ओपन करते हैं। फॉर्म को किस एप्लीकेशन से ओपन करना जिससे आपको आसानी हो, हम वो चीज़ आपको यहाँ बता दें। यहाँ पे फॉर्म की कॉपी कहाँ गई, ये है।
तो देखिए इसे आपको किस एप्लीकेशन से ओपन करना है जिससे आप आसानी से भर पाएँ। दो एप्लीकेशन दिख रहा है, एक ऑफिस एक सीट्स। तो सीट्स से मत ओपन करिएगा, कोशिश करिए आप लोग ऑफिस से करिए, जो भी आपने रखा हो डब्ल्यू पी एस ऑफिस या कोई ऑफिस। तो ये ऑफिस एप्लीकेशन काफ़ी अच्छा है, माइक्रोसॉफ्ट का है ये, इससे आप ओपन कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से आप फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। देखिए फॉर्म यहाँ पे ओपन हो चुका है, बिल्कुल ब्लैंक फॉर्मेट है। एंड आप यहाँ देखेंगे एप्लीकेशन स्टेटस क्या दिख रहा है साइड में, इनकम्प्लीट फॉर्म दिख रहा है, ठीक है। जैसे जैसे आप इसको फिलअप करेंगे ये आपका फिर क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप यहाँ से ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट कर सकते हैं, कुछ चीज़ें आपको जो हैं लिखनी पड़ेंगी। तो जैसे आप इस सेल पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ साइड में क्या आ गया, ड्रॉप डाउन का एक ऑप्शन आ गया ना, इसमें आप ट्रेड चूज कर सकते हैं, जो आपका ट्रेड हो उसे आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। मान लीजिए आपका ट्रेड है मशीनिस्ट, हमने मशीनिस्ट सेलेक्ट कर लिया। Then आपका आता है अप्रेंटिसशिप इंडिया का रजिस्ट्रेशन नंबर, जहाँ पे यहाँ साइड में एरो नहीं बनेगा वहाँ आपको चीज़ें टाइप करनी पड़ेंगी। अब इस पर आप डबल क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे चीज़ों को लिख सकते हैं, टाइप कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे क्योंकि हमने उसको कॉपी कर रखा है ऑलरेडी, तो हम वहाँ पे क्लिप बोर्ड से जाके उसको ले लेंगे डायरेक्ट। अगला यहाँ आपको अपना कैंडिडेट नेम फिल करना होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे कैंडिडेट नेम लिख लेते हैं, ठीक है। जो आपका नाम हो टेंथ की मार्कशीट में एक्यूरेट वही लिखिएगा। Then यहाँ पे आता है फादर्स नेम। फादर्स नेम में जो आपके फादर्स नेम मार्कशीट में आपके हो टेंथ की, वही एकदम एक्यूरेट लिखिएगा। अब यहाँ पे फिर से आप देखेंगे तो आता है कि क्या आप एच एल सन या डाटर हैं, तो आप नो कर देंगे। देखिए साइड में फिर से एरो बन गया, तो इसे आप क्या करेंगे, नो पे सेलेक्ट कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। नो पे सेलेक्ट करने के बाद जब आप उसे नो कर देते हैं तो आपको ये बाकी जो इन्फॉर्मेशंस हैं वो देने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगी, नहीं तो आपको नेम, उनका जो पीबी नंबर है वो सब कुछ देना पड़ता। अब यहाँ आपको चूज करना अपना डेट ऑफ बर्थ। तो डेट ऑफ बर्थ क्या करना है आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो डेट ऑफ बर्थ आप D D M M and four time Y है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपका है दिसंबर है डेट ऑफ बर्थ, ठीक, जो भी डेट हो, जो आपका ईयर हो वो आप यहाँ पे लिख देंगे। कैटेगरी के टाइम पे आप फिर देखिए यहाँ एरो आ जाएगा, तो इसके अकॉर्डिंग आपको चूज़ करना है, ठीक। जब भी एरो बनेगा तो आपको ड्रॉप डाउन से चूज़ करना होगा उसे। Then अगला फिर देखिए यहाँ पे क्या है, वेदर पीएच कैंडिडेट, ठीक। इस केस में आप जैसे यहाँ क्लिक करेंगे फिर एरो आएगा, आपको नो पे क्लिक करना है। Then आपका जेंडर, यहाँ पे भी एरो आएगा, आपको सेलेक्ट कर लेना है। करस्पॉन्डेंस एड्रेस आएगा, इसे आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। जो भी आपका एड्रेस हो उसे आप यहाँ टाइप कर देंगे, जो आपका पिन कोड हो उसे आप यहाँ टाइप कर देंगे। Then आधार कार्ड नंबर आपको अपना लिख देना है, ठीक। इन दोनों चीज़ों को लिख लेते हैं।
Aadhaar card, mobile number, address, ये सब कुछ लिखने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आईटीआई आपने कहाँ से किया, आईटीआई के कॉलेज का आपको नाम लिखना है, ठीक, पूरा नाम लिखिएगा आप यहाँ पे। देन आपको फिर से अपनी जो ब्रांच है यहाँ से ड्रॉप डाउन से आपको सेलेक्ट करनी है। इसके बाद एनसीवीटी या एससीवीटी, सिर्फ एनसीवीटी अलाउड है तो एससीवीटी देने का वैसे मतलब नहीं था, बट यहाँ पे फॉर्म में दिया गया है। देन आप आईटीआई कब पास किए उसको आपको इस फॉर्मेट में देना है, वाई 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 मतलब पहले ईयर, देन आपको एम एम, इसको आपको सिंपल टाइप करना है। अब मान लीजिए जैसे आईटीआई मान लीजिए आपने 2020 में पास किया और अगस्त के मंथ में, तो जीरो एट इस तरह से आप लिख देंगे। अब टेंथ क्लास में टोटल मार्क्स कितना था वो आपको लिखना है, कितना मार्क्स आपको मिला वो लिखना है। ऑटोमेटिक देखिए यहाँ परसेंटेज कैलकुलेट हो जाएगा। आईटीआई में पूर्णांक आपका कितना था, कितना नंबर आपने पाया वो लिखना है, ठीक, यहाँ परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके बाद है क्या आप कभी अप्रेंटिसशिप कर रहे थे या टर्मिनेट हुए हैं, तो यस या नो आप कर सकते हैं, इसको नो कर देंगे। अब आइए देखते हैं कि हमारा फॉर्म जो है वो कंप्लीट हुआ ऊपर स्टेटस या नहीं। अब देखिए ऊपर फॉर्म का स्टेटस क्या दिखा रहा है, एप्लीकेशन स्टेटस कंप्लीटेड, ठीक है। तो फॉर्म हमने कम्प्लीटली फिल कर लिया। इसी तरह से आप लोग भी फिल कर लीजिएगा, सही डिटेल भरिएगा एकदम। आप लोग पोर्ट्रेट मोड में करेंगे तो आसानी से कर पाएंगे। यहाँ पे कीबोर्ड को हमको इधर उधर करना पड़ा थोड़ा सा, जिससे आपको समझ में आ जाए। अब अगला स्टेप आता है इस फाइल को सेव करना। तो सेव करने के लिए आपको क्या करना है, साइड में क्लिक करना है, इस पर आपको सेव एज पे क्लिक करना है। पीडीएफ में मत सेव कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। और फाइल नेम आपको क्या रखना है, हमने पहले ही आपको बता दिया। फाइल नेम आपका क्या रहेगा, आपका अप्रेंटिसशिप इंडिया का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वही नंबर रहने वाला है। जिस फोल्डर में सेव करना वहाँ सेव कर लीजिए एंड याद रखिएगा आपने कहाँ सेव किया। सपोज करिए मैं यहाँ पे डाउनलोड्स में सेव करने वाला हूँ, ये ओपन हो जाएगा अभी। एंड मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसे सेव कर दूँगा। ऑलरेडी एग्जिस्ट है फाइल क्योंकि हम पहले एक बार कर चुके थे। अभी हमने फाइल सेव कर ली। अब देखिए फाइल का नाम क्या हो गया, आपके अप्रेंटिसशिप इंडिया का रजिस्ट्रेशन नंबर। अब इसे हमें कहाँ करना है, मेल करना है। तो चलिए चलते हैं मेल पे। नोटिफिकेशन से हम लोग क्या करते हैं, मेल आईडी ले लेते हैं जहाँ पे मेल करना था, ठीक है। मेल आईडी ये रही, इसको हम क्या करेंगे यहाँ पे कॉपी कर लेंगे, जिससे आसानी से हम वहाँ बिना लिखे डायरेक्ट पेस्ट कर सकें, ठीक है। ये है मेल आईडी, इसी पे हमें मेल करना है। अब चलेंगे जीमेल पे। हम मेल कैसे करते हैं आप सभी को पता है। जैसे मेल आईडी हमने यहाँ ओपन की, इस पर कंपोज पे आपको क्लिक करना है। कंपोज पे हमने क्लिक किया एंड कंपोज पे क्लिक करने के बाद मेल आईडी हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। सब्जेक्ट हमें क्या रखना है, आप सभी को हमने बताया था सब्जेक्ट का नाम क्या रहेगा आपका, अप्रेंटिसशिप इंडिया का रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है। यहाँ आप थोड़ा सा चाहें तो लिख सकते हैं, ये तो सब्जेक्ट हो गया, मेन में आप लिख सकते हैं थोड़ा सा, ठीक है। डियर सर या मैम जो आप लिखना चाहें, सर ऑब्लिक मैम भी कर सकते हैं। यहाँ आप लिख सकते हैं please find the attached Excel एक्सेल यहाँ पे क्या लिख देंगे, सीट, ठीक है, Excel sheet application form for apprenticeship, ठीक है, इस तरह आप लिख देंगे। इसके बाद आपको क्या करना होगा, अभी अब आपको सिंपली यहाँ पे वो फाइल अटैच करनी होगी, ये अटैचमेंट पे क्लिक करके। तो आप देखेंगे रिसेंट में ही दिख रही है अटैचमेंट फाइल, हम इसको क्या करेंगे यहाँ पे क्लिक कर देंगे और ये फाइल हमारी यहाँ पे हो जाएगी अटैच, ठीक है। अब बस आपको क्या करना है, यहाँ मेल कर देना है। जैसे आप इस पर मेल करेंगे आपका ये फॉर्म यहाँ पे सेंड हो जाएगा, ठीक। आप यहाँ देख सकते हैं ये टीटीआई कोरबा को एप्लीकेशन फॉर्म जो है सेंड हो चुका है। इसी तरह से आप लोग भी अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड कर सकते हैं फिल करके। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, आपकी वहाँ पूरी हेल्प की जाएगी। Thank you very much. Video पसंद आई तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा एंड चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा अगर अभी तक नहीं किया है तो। Thank you.